नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार 14 अगस्त का कोरोना अपडेट लेकर मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूं। बिहार में एक लाख इक्कीस हजार से ज्यादा कोरोना जांच, जी हां, ये बिहार में हो रहा है। आप यकीन नहीं करेंगे, पिछले एक महीने पहले जहां तक बिहार दस हजार जांच कर रहा था, आज बिहार एक लाख इक्कीस हजार के जांच पर पहुंच गया है। कल बिहार ने एक लाख चार हजार से ज्यादा जांच किए थे, आज एक लाख इक्कीस हजार से ज्यादा जांच किए हैं, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। पिछले 24 घंटे में अगर मरीजों की बात करें, जो नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं, तो उनकी संख्या है उनचालीस सौ ग्यारह। लेकिन कुछ नया है, आपके लिए है और हमारे लिए भी है, वो है बिहार स्वास्थ्य विभाग के जारी करने के डाटा में थोड़ा बदलाव। क्या है बदलाव, एक नज़र डाल लीजिए कि किस प्रकार से आज का डाटा बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया है। हालांकि आंकड़ों को नहीं छिपाया है, इसमें आंकड़े छिपाए नहीं गए हैं, बल्कि स्पष्ट तौर पर बताए गए हैं कि किस तारीख को कितने जांच हुए और उसी दिन के जांच में कितने मरीज मिले। तो पहले नजर डाल लीजिए उस बदलाव पर। तो आप ऊपर से चौथे बिंदु पे आइए, वहां पर आप देखेंगे कि लिखा होगा दिनांक 11 अगस्त 2020 को किए गए कुल जांच की संख्या बानवे हजार चार सौ चौदह, यानी कि बानवे हजार चार सौ चौदह जांच किए गए, जिसमें से पैंतीस सौ उनचालीस मरीज पॉजिटिव पाए गए। 12 अगस्त को एक लाख चार हजार चार सौ बावन जांच किए गए, जिसमें से तीन हजार चार सौ चौहत्तर पॉजिटिव पाए गए। या और कल 13 अगस्त को एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ बीस जांच किए गए हैं, जिसमें से पच्चीस सौ नौ पॉजिटिव पाए गए हैं। लेकिन यह भी ध्यान रखिएगा कि इसमें लिखा है उसके नीचे कि पिछले 24 घंटे में जुड़े नए मामले उनचालीस सौ ग्यारह, यानी कि कल जो रिपोर्ट आए होंगे उनमें से 2509 लोग पॉजिटिव आए हैं कल के रिपोर्ट के, लेकिन उसके पहले के भी कुछ ऐसे रिपोर्ट होंगे जिस, जिसके जांच रिपोर्ट कल ही आए होंगे, यानी पिछले 24 घंटे में आए होंगे। तो 2509 में उन जो आंकड़े पिछले 24 घंटे में पहले के आए हैं उनको जोड़कर ये आंकड़ा पहुंच जाता है उनचालीस सौ ग्यारह। इस तरह पिछले 24 घंटे में उनचालीस सौ ग्यारह नए संक्रमित मरीज पूरे बिहार से मिले हैं। थोड़ा कंफ्यूजन आपको लगा होगा इसको बताने में, लेकिन क्योंकि हमने बताया कि क्योंकि नया अपडेट था, कुछ नया स्वास्थ्य विभाग करना चाहता था, लोगों को स्पष्ट कर रहा था कि हम इतना जांच कर रहे हैं, इतने लोग उसमें से इतने पॉजिटिव आ रहे हैं। अच्छी बात है, आपको अच्छे से जानकारी मिल गई। अब देख लेते हैं कि आज उनचालीस सौ ग्यारह आने के बाद बिहार में संक्रमण की स्थिति क्या हो गई है। तो बिहार में कुल संक्रमण की जो स्थिति है वो पहुंच गई है अंठानवे हजार तीन सौ सत्तर पर। वहीं अगर इनमें से ठीक होने वाले मरीजों की बात करें तो पैंसठ हजार तीन सौ सात मरीज ठीक होकर घर जा चुके हैं। पिछले 24 घंटे में अट्ठाईस सौ मरीज ठीक हुए हैं। अगर एक्टिव केसेस की बात करें पूरे बिहार में तो बत्तीस हजार पांच सौ बासठ एक्टिव केसेस अभी पूरे बिहार में मौजूद हैं। वहीं अगर जान गंवाने वालों की बात करें तो पांच सौ लोगों ने बिहार में कोविड 19 से यानी कोरोना से जान गंवाई है। अब एक नजर डाल लेते हैं कि आपके जिले में कि कुल संक्रमित मरीजों की संख्या कितनी पहुंच गई है और एक्टिव केस आपके जिले में अभी कितने हैं उस पर। अररिया 1834, अररिया के बारे में आपको बता दूं कि ये पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर संक्रमण की मामला काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है और आज भी यहाँ 200 से ज़्यादा संक्रमित मरीज मिले हैं। तो पॉजिटिव केस है यहाँ पर 1834, एक्टिव केसेस है यहाँ पर 1008, अरवल पॉजिटिव केस 977, एक्टिव केस तीन सौ उनचालीस, औरंगाबाद पॉजिटिव केस सत्रह सौ पचपन, एक्टिव केस पाँच सौ सत्तर, बांका पॉजिटिव केस बारह सौ छिहत्तर, एक्टिव केस चार सौ अड़तालीस, बेगूसराय पॉजिटिव केस अड़तीस सौ सोलह, एक्टिव केस सोलह सौ चौवालीस, भागलपुर एक पॉजिटिव केस उनचालीस सौ बीस, एक्टिव केस नौ सौ पंद्रह, भोजपुर पॉजिटिव केस सत्ताईस सौ बारह, एक्टिव केस आठ सौ चौवालीस, बक्सर पॉजिटिव केस बाईस सौ पंचानवे, एक्टिव केस नौ सौ एक, दरभंगा पॉजिटिव केस सोलह सौ तैंतीस, एक्टिव केस पाँच सौ अठहत्तर, गया पॉजिटिव केस पैंतीस सौ पचपन, एक्टिव केस नौ सौ बिरासी, गोपालगंज पॉजिटिव केस अठारह सौ चौवन, एक्टिव केस छः सौ इकसठ, जमुई पॉजिटिव केस बारह सौ पचास, एक्टिव केस दो सौ उनचास, जहानाबाद पॉजिटिव केस सत्रह सौ पच्चीस, एक्टिव केस छः सौ उनचास, कैमूर पॉजिटिव केस नौ सौ संतावन, एक्टिव केस दो सौ दस, कटिहार पॉजिटिव केस तैंतीस सौ उनहत्तर, एक्टिव केस सत्रह सौ नब्बे, खगड़िया पॉजिटिव केस अठारह सौ सड़सठ, एक्टिव केस चार सौ पचपन, किशनगंज पॉजिटिव केस तेरह सौ चौबीस, एक्टिव केस चार सौ पैंतालीस, लखीसराय बारह सौ पचपन पॉजिटिव केस, एक्टिव केस तीन सौ पचपन, मधेपुरा पॉजिटिव केस तेरह सौ अठारह, एक्टिव केस चार सौ चौहत्तर, मधुबनी पॉजिटिव केस पच्चीस सौ उनचास, एक्टिव केस ग्यारह सौ दस, मुंगेर पॉजिटिव केस अठारह सौ चौरासी, एक्टिव केस छह सौ पच्चीस, मुजफ्फरपुर पॉजिटिव केस उनचालीस सौ इक्यासी, एक्टिव केस ग्यारह सौ बारह, नालंदा पॉजिटिव केसेस छत्तीस सौ दो, एक्टिव केस एक हजार बीस, नवादा पॉजिटिव केस अठारह सौ चौदह, एक्टिव केस तीन सौ सैंतालीस, पश्चिम चंपारण पॉजिटिव केस पच्चीस सौ सत्ताईस, एक्टिव केस आठ सौ सतासी, पटना पॉजिटिव केस पंद्रह हजार आठ सौ अड़सठ, एक्टिव केस तीन हजार सात सौ संतानवे, पूर्वी चंपारण पॉजिटिव केस बत्तीस सौ अड़तीस, एक्टिव केस पंद्रह सौ अंठानवे, पूर्णिया पॉजिटिव केस पच्चीस सौ चार, एक्टिव केस सात सौ पैंतीस, रोहतास पॉजिटिव केस पैंतीस सौ सत्रह, एक्टिव केस नौ सौ अड़सठ, सहरसा पॉजिटिव केस उन्नीस सौ तिरानवे, एक्टिव केस नौ सौ पैंसठ, समस्तीपुर पॉजिटिव केस पच्चीस सौ चौहत्तर, एक्टिव केस नौ सौ साठ, सारण पॉजिटिव केस तीन हजार बहत्तर, एक्टिव केस एक हजार बहत्तर, शेखपुरा पॉजिटिव केस तेरह सौ उनचालीस, एक्टिव केस छह सौ नौ, सीवर पॉजिटिव केस पाँच सौ चौंतीस, एक्टिव केस एक हजार छिहत्तर, सीतामढ़ी पॉजिटिव केस सत्रह सौ दो, एक्टिव केस आठ सौ दो, सिवान पॉजिटिव केस तेईस सौ अठहत्तर, एक्टिव केस छह सौ तेईस, सुपौल पॉजिटिव केस सत्रह सौ चौवन, एक्टिव केस पाँच सौ नब्बे, वैशाली पॉजिटिव केस अट्ठाईस सौ तिरपन, एक्टिव केस एक हजार उनचास। इस तरह पूरे बिहार में अब तक अंठानवे हजार तीन सौ सत्तर टोटल पॉजिटिव केसेस मिले हैं, जिसमें से पैंसठ हजार तीन सौ सात ठीक होकर घर जा चुके हैं। पाँच सौ लोगों ने इससे अपनी जान गंवाई है, जबकि बत्तीस हजार पाँच सौ बासठ केस अभी पूरे बिहार में एक्टिव हैं।
इन आंकड़ों पे आपने नजर डाला होगा तो आपको एक चीज नजर आई होगी कि बिहार में अब मात्र दो जिले ऐसे हैं जहां पर मामला अब हजार के नीचे है, यानी लगभग 36 जिले हजार से ऊपर जा चुके हैं। कई जिले तो 3000 से भी ऊपर हैं, पटना तो 15000 से ऊपर पहुंच गया है। शिवहर एक ऐसा जिला है जहां 534 संक्रमित मरीज टोटल मिले हैं। वहीं अरवल भी एक ऐसा जिला है जहां हजार से नीचे 977 संक्रमित मरीज वहां मिले हैं, लेकिन अरवल हो सकता है कि कल या परसों में वो हजार पार कर जाएगा। अररिया एक जिला था जहां हजार के नीचे मामले थे, लेकिन पिछले कुछ दिनों से देखा जा रहा है कि वहां पर लगातार मामलों में भारी बढ़ोतरी दर्ज हुई है। आज भी 200 से ज्यादा है, कल भी 100 से ज्यादा था। एक इसी तरह एक और जिला बना था, वो था कटिहार। वहां पर भी मामले बहुत कम थे, बारह ग्यारह सौ के आसपास थे, लेकिन एक एकाएक वहां पर कोरोना ने रफ्तार पकड़ी और अब आंकड़ा वहां लगभग पैंतीस सौ के आसपास पहुंच गया है। तो ये नए नए जिले जो कोरोना के हब बनते जा रहे हैं वो चिंता के विषय हैं, क्योंकि जो पुराने जिले हैं उनमें तो संक्रमण की स्थिति पहले से ही बदतर थी और उसी आसपास के संक्रमण की व्यवस्था और कहा जा सकता है संक्रमण की जो स्थिति थी वो लगभग उसी के आसपास की है अभी भी। लेकिन जो जिले ठीक थे और जो जहां पर जनसंख्या भी कम है वहां पर कोरोना अगर रफ्तार पकड़ रहा है तो ये मुश्किल भरी बात है बिहार के लिए। तो जरूरी है कि उन जिलों में व्यवस्थाएं जो है वो टाइट करने की जरूरत है। संक्रमण के दर को रोकने के लिए भी खास कारगर नई व्यवस्थाएं करने की जरूरत है, कुछ ठोस कदम भी उठाने होंगे। लोगों को भी ध्यान रखना होगा कि कोरोना का जो चैन है वो बने नहीं, वो ब्रेक हो, क्योंकि जो नए जिले हैं जहां पर कोरोना का संक्रमण लगातार नए मिलते जा रहे हैं वहां पर देखा जा रहा है कि चैन जो है वो नया बनता जा रहा है। पुराना जो कंटेनमेंट जोन है वो खत्म हो रहा है, लेकिन उसके ज्यादा रफ्तार में नए कंटेनमेंट जोन बनते जा रहे हैं। ये समस्या है कोरोना के चैन के नहीं टूटने की बिहार में। तो ध्यान रखें आप सभी। और फिलहाल कल तो 15 अगस्त है, तो कल भी मिलेंगे। सबसे आपको अभी ही 15 अगस्त की शुभकामनाएं मैं आपको दे देता हूं, लेकिन फिर कल मिलेंगे तो 15 अगस्त की शुभकामनाएं आप, हम उम्मीद करेंगे कि आप भी हमको देंगे और हम भी आपको देंगे। घर में रहकर ही इस बार का 15 अगस्त मनाइए। समस्याएं हैं, मजबूरियां हैं, लेकिन खुशी से रहिए। स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे अब पाने की ज़रूरत नहीं है, इसे अब सही से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए धन्यवाद।